नमस्कर दोस्तों सौगत है आपका फार्मा रोक्स के यूट्यूब एज्यूकिस्ने चैनल में तो आज की वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे जैसे की सरीर में काफी ज़्यदा पस बना और पस या टाके पकने की समस्या हो रहे हैं तो यहाप आप देख रहे हैं कि यह जो स्टीचिस ले रहे हैं और फिर वहाँ पर आगे जाके जो है वो पस पर चोट लगना वहाँ पर गाव हो जाना नूकली जिस से जखाम होना तो यह जो सब भी हैल्फ प्रॉब्लम से वो इंडिकेट करते हैं कि पस फार्मेशन हो रही है सरीर में काफी ज़्यादा जो है वो पस बन रही है और उसके करन काफी ज़्यादा दिक्कती आती है और उसको ठीक करना जो है वो काफी ज़्यादा जरूरी बन जते है वरना क्या होता है कि आसपास के दूसरे जो औरगन्स होते है आस-पास की जो दूसरे एरिया होते है वहाँ पे भी यह problem create कर सकते है तो पास क्या है सबसे पहले वो समझते है तो पास एक ठीक fluid है जो खासकर yellow इस color का होता है और जब सरीर में किसी भी जगा पे कोई infection होता है तो वहाँ पे यह pass formation जो होती है तो यह peak में आप अच्छे से समझ पाओगे तो यह आप देख रहे हैं एक infected area है तो यह वाला जो है skin के उपरी हिस्सा है और यह वाला जो skin के अंदर का हिस्सा है तो skin के अंदर क्या हो रहा है कि यह जो bacteria है वो grow कर रहे है अपनी और वो bacteria को kill करने के लिए white blood cell आ रहे है तो जो WBC और जो white blood cell है और जो bacteria है वो सभी के बीच में क्या होता है एक fighting जैसा होता है मलब कि जो हमारे WBC है वो bacteria को destroy करने के लिए वहाँ पे जमा होते है और वहाँ के जो cell होते है skin के वो भी inval होते है ये process के अंदर तो उसी के करन ये तीनों के combination से वहाँ पे pus बनता है जैसे कि वहाँ पे white blood cell होते है dead tissue cell होते है and living organism और dead microorganism वहाँ पे present होती है तो जैसे मैं अब यह समझा है कि जो fighting होती है bacteria and WBC के बीच में उसके करन जो content वहाँ पे तयार होता है कि जहाँ पे जो WBC है वो भी उसमें रहेंगे जहाँ पे ये fighting हो रही है वो area के जो cell है वो भी damage होते हैं तो वो भी इसके अंदर present होते हैं और जो bacteria है वो भी ये pulse के अंदर present होते हैं कुछ जीवित bacteria भी होते हैं कुछ मुरूत बेक्टिरिया भी उसके अंदर प्रेजंट होते हैं तो ऐसे ही आपको बहुत सरे बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है तो अब हमारी बुक भी अवेलेबल है कि जैसे हम वीडियो में सीखते हैं ऐसे ही डिटेल में बुक के अंदर भी आपको अलग-अलग चैप्टर्स मिल जाएगे कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो हमारी बुक है डिसेजन रिड्मेंड उसको पर्चेस करके भी आप उसमें से स्टड़ी कर सकते हैं तो पूरी कलर बुक अवेलेबल है वो भ काफी ज़्यादा जो है वो पेन होता है और वहाँ पे सूजना जाती है फिर हम देखे तो पॉस जो हमारे ऑर्गन्स होते हैं जैसे किड्नी के अंदर भी यह पस जो हो बन सकती है बाहरी हिस्सों में भी पस बन सकती है फिर डिस्चार जा सकता है कान में से डिस्चार जाना pelvic inflammatory disease में भी पस बनती है especially महिलाओ के अंदर fever and body pain हो सकता है अगर आपके सरीर में पस काफी जदा बन रही है तो अब बात करते है diagnosis का तो एक physical examination होता है जो doctor होते है वो अच्छे से check करते है फिर जरूत पढ़ने पर blood test किया ज़ता है infection कोई पता लगाने के लिए अब समझते हैं treatment के options तो जब पस बनती है तो उसके लिए options अलगर रहते हैं हमारे पास जैसे की एक option है हमारे पास वो है कि आप जो है वो oral antibiotic prescribed कर सकते है कि जो patients होते है वो oral antibiotics लेते है antibiotic की gel वहाँ पे लगा सकते है cream साते है, injection साते है और उसके powder because especially यहाँ पे जो है वो bacterial infections ज्यादा involved होते है पस formation के लिए तो antibiotics के option रहते है तो सबसे पहला option है क्लिंडामाइसिन का कि यह काफी effective and powerful antibiotic पस को सुखाने के लिए यूज़ की जाती है जो गाव होते है वहाँ पे sudden ना हो दिन में तीन या चार बार ले सकते है वाँ खासकर lower dose से treatment शुरू की जाती है फिर जहाँ पे वो problem हुई है आप tablet तो ले रहा है पेसंट बट साथ में उसको यह gel भी prescribe की जा सकते है कि जिसके अंदर क्लिंडामाइसिन और nicotinamide की यह gel है तो वो affected area पे लगाने का यह option रहता है तिसरा option हम देखे तो क्लिंडामाइसिन का injection भी आता है और उसका जो हम dose देखे तो 600 से 900 mg जितना रहता है IV या फिर intramuscular हर 8 गंटे पे यह dose जो है वो patient जो है वो receive करते बट injection में कुछ storage condition ध्यान में रखने है कि जब यह injection आपके पास होता है तो 2 से 8 degree Celsius के temperature पे उसको अच्छे से store करना होता है सिद्डिलेच की ड्रग होने के कारण proper medical supervision में ही उसको use किया जता है prescription के साथ ही चौता है co trimoxazole की जो tablet साथी है उसका एक जिसका dose रहता है खासकर एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार की जिसके अंदर trimethopremand selfa mythosazole रहता है और यह उसका एक famous brand है septran करके जो हम यहाँ पे देख रहे है पाचवा option है वो है antibiotic का dusting powder की neomycin का अब देख सकते हैं powder है neosporin brand है उसका फिर साथ में दूसरा एक brand देखो तो वो है neba self करके abort की formulation है यह GSK का neosporin हो गया और Pfizer का यह neba self करके जो product है की जो Pfizer और abort दोनों बनाती है तो यहाँ पे फिर से में आपका reminder देना चाहूंगा कि जो clinic चलाने के लिए practice करने के लिए अगर आपको book चाहिए तो decision treatment जो book है वो ready है कि जो alopathic practice के लिए आप हिंदी में पूरा सीख सकते है हमारी book में से तो यह book अब ready है multi-colored printed book है कि जिसके सभी pages colored है तो यह book को आप जरूर से order कर सकते है order करने के लिए यह दिये गए number पे WhatsApp कर सकते है treatment के आगे कुछ options देखे तो वो है neomycin का जो powder रहता है वैसे उसका ointment भी आता है वो भी affected area पे दिन में दो या तीन बार लगाया जा सकता है povidon iodine का powder रहता है वो भी एक antibacterial antiseptic effect देता है कि जिससे जो pus formation हो रही है जो गाव हुआ है वो देरे-देरे सूखने लगता है और problem ठीक होने लगता है इवन जो टाके लिए जाते है especially pregnancy के बाद भी जहाँ पे जो टाके लिए गए होते है वहाँ पे भी यह powder दिया जाता है लगाने के लिए नियोस्पुरिन भी दिया जाता है आठवा option हम देखे तो इसी की cream भी available है so ointment के form में cipladine and betadine करके जिसके अंदर povidone iodine रहता है around 10% जितना अब कुछ ए अंटिबाइडिक tablets में देखे तो taxim जो tablet है taxim o cv200 के जिसके अंदर sapphic zim है potassium clayolinate है के जिसका dose रहता है एक tablet दिन में दो बार या फिर तीन बार ली जा सकती है और हर एक tablet के बीच में at least 8 गंटे का time interval होना जरूरी है next doxocycline का एक option रहता है कि जिसके एक capsule दिन में एक बार या फिर दो बार ऐसा dose रहता है उसका azithromycin अगर 500 mg का है तो एक tablet दिन में एक ही बार सिर्फ तीन दिन का ये course रहता है उसका फिर clevum 625 एक tablet दिन में एक या फिर दिन में दो बार ली जा सकती है फिर उसी content का कि amoxicillin and potassium cleolinate का अगर किसी को tablet से ठीक नहीं हो रहा है pass formation तो उसके लिए ये injection का भी option बनता है फिर c-furexm का ये injection देख रहे हैं सूफा से आप करके कि जिसका dose खास कर रहता है 0.75 से 1.5 gram intra muscular या फिर intra venous लगया जाता है हर 8 गंटे पर फिर nor metrosil plus करके जो आप tablet देख रहे हैं कि जिसके अंदर ornidazol and ofloxacin है तो उसका dose रहता है एक tablet दिन में एक या फिर दो बार फिर monosaf sb जो injection रहता है वो भी एक काफी famous है कि जो vein में लगा जाता है muscles में भी लगा जाता है पर vein में जब लगा जाता है तो उसको dilute किया जाता है कि जिसके अंदर sept reaction and sulbectum रहता है फिर c-furexm oxytil जो farsep tablet है एक tablet दिन में एक या दो बार उसका dose रहेगा फिर linkum sin कि जिसके अंदर linkum iacin रहता है ये पिर काफी powerful antibiotic है कि सभी antibiotic ट्राइ कर लिए फिर भी पस नहीं सूख रहा है problem solve नहीं हो रहा है तो ये जो एक option रहता है और 19th option हम देखे तो वो है levofloxacens के tablet का फिर अगर आख में ये problem होती है तो उसके लिए eye drops है moxifloxacens के कि एक drop दिन में दो बार patient डाल सकता है फिर getty floxacens के भी eye drops का option रहता है कि एक या दो drop हर दो-तिन गंटे पे eyes में डालने होते हैं फिर ear में होता है तो ear infection जो है वावे परस हो रहे तो ciprofloxacens के eye and ear drops आते हैं कि एक या दो drop हर दो-तिन गंटे पे डालने होते हैं और एक आखरी option है linear solid का lean 600 करके यहाँ पे हम जो tablets देख रहे हैं फिर कुछ homeopathic and herbals में भी option है जैसे कि sulfur gel आती है देखके भी आप काफी अच्छी information ले सकते हैं so good luck and all the best